राष्ट्रपति के बजट सत्र के अभिभाषण को लेकर बहन Mayawati जी ने दी सबसे बड़ी प्रतिक्रिया। भाजपा की नीतियों को किया बेनकाब। जी हाँ दोस्तों, मैं हूँ पराग महेंद्र, आप देख रहे हैं the thing. आपको बता दें कि बजट सत्र का सबसे पहला दिन था और इस बजट सत्र के अंदर में राष्ट्रपति द्रौपदी इन्होंने अपने भाषण के अंदर में कई गंभीर विषयों के बारे में बातचीत की है और साथ ही साथ इस पूरे अभिभाषण को लेकर बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन Mayawati जी इन्होंने अपनी बड़ी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने क्या लिखा सबसे पहले देखते हैं और इसे पूरे मामले मामले को लेकर आगे हम चर्चा करेंगे। माननीय राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी द्वारा बजट सत्र रिटेक। माननीय राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी द्वारा संसद के बजट सत्र के पहले दिन आज अभिभाषण में केंद्र की ओर से कही गई बातें तथा किए गए दावे देश की 100 करोड़ से अधिक महँगाई, गरीबी, बेरोजगारी आदि के त्रस्त जनता की सांत्वना व शांति के लिए बहुत ही कम। लोग सुखी होंगे तभी देश बढ़ेगा। अपने पहले ट्वीट में बहन Mayawati जी ने जिस प्रकार राष्ट्रपति के अभिभाषण को लेकर चिंता जताई है, उनका कहना है कि देश के अंदर में रहने वाले 100 करोड़ से अधिक जो गरीब जनता है, जो मेहनत कश है, जो बेरोजगारी को लेकर त्रस्त है, इनके ऊपर में जो सांत्वना राष्ट्रपति के अभिभाषण में रही ये बहुत ही कम है। और साथ ही उन्होंने जिस तरीके से जो बड़े वादे किए वो भी सीमित नहीं है। इस तरीके से हम देखें तो कई वर्षों से लगातार इस देश के अंदर में तमाम गरीब मेहनत कश रहने वाला जो समाज है, इसके ऊपर में सिर्फ बातें हो रही है, लेकिन इनके मसलों को, इनकी समस्या को हल होने के लिए पूरे देश के अंदर में एक बहुत बड़े पैमाने पर किसी भी प्रकार का कोई भी काम नहीं हो रहा है। और इसी प्रकार अगर ये चीजें चलते रही तो आने वाले भविष्य के अंदर में इस देश का जो मेहनत कश है, गरीब है, ये और से और गरीब होता चलेगा और देश के अंदर में रहने वाले जो तमाम लोग जो अमीर है वो अमीर बनते जा रहे हैं और इस देश के अंदर में रहने खास तौर पर जो गरीब जनता है वो दिन ब दिन महंगाई के चलते दब रही है, महंगाई के आड़ में आ रही है, महंगाई के बोझ तले लगातार दबती चले जा रही है, बेरोजगारी चरम सीमा पर है। और ऐसे में राष्ट्रपति के माध्यम से जो संसद के पहले बजट सत्र के अंदर में जो बातें कही गई, जो अभिभाषण दिया गया है, ये बहुत ही सीमित है। इसी के साथ साथ इन तमाम मुद्दों को लेकर आने वाले भविष्य में जब अगर काम होगा तब जाके ही एक मानना ये भी चल रहा है कि पूरे भारत को विश्व गुरु बनना चाहिए। तो जब तक इस देश के अंदर में आर्थिक, सामाजिक और शैक्षणिक रूप से इस देश का खास तौर पर जो आ, सबसे आखिरी धारा में जो व्यक्ति खड़ा है वो मुख्य धारा में नहीं आ जाता, तब तक इस देश के अंदर में हम ये नहीं कह सकते कि विश्व गुरु कभी ये जो बात है ये सफल हो पाएगी। इसी के साथ साथ बहन Mayawati जी इन्होंने अपने दूसरे ट्वीट में क्या क्या कहा, आइए देखते हैं। साथ ही सरकार की आंतरिक व आर्थिक नीति से देश में अमन चैन, सुख समृद्धि, विकास व खुशहाली के उस माहौल का अभाव जिससे अपार गरीबी व बेरोजगारी दूर होकर यहाँ लोगों का जीवन थोड़ा बेहतर हो।
जनता की जेब खाली, किंतु कुछ लोगों के हाथों में देश की पूंजी का सिमटना देश की प्रगति हेतु घातक। बहन Mayawati जी इन्होंने अपने दूसरे ट्वीट में साफ तौर पर जिस प्रकार कहा है कि इस देश के अंदर में जो एक बहुत बड़ा तबका रहता है, जो गरीब मेहनत कश है, इनके इनकी इनकी जो जेबें हैं ये खाली हो चुकी है और देश के जो धन्ना सेठ है कुछ ही लोगों के पास में इस देश की पूरी की पूरी पूंजी है। बात अगर करेंगे हाल ही में आप देखेंगे जिस प्रकार गौतम अडानी ये पूरे दुनिया के अंदर में सबसे अमीर शख्स को में दूसरे पायदान पर थे, अभी साफ तौर पर देखा जा रहा है उनकी संपत्ति के अंदर में बहुत बड़ा जो अभाव देखने को मिल रहा है, जो जो नुकसान उनको झेलने को मिला है, जिसके कारण वो दूसरे पायदान से सीधे के सीधे अभी वो आठवें पायदान पर आ चुके हैं। और इस पूरे आर्थिक अभाव के बदौलत जिस प्रकार उनका नुकसान हुआ है, इसकी पूरी भारत की जो संपत्ति है इससे बहुत बड़ा यहाँ पर उनका संबंध है, क्योंकि जिस प्रकार इस देश के अंदर में 70% से अधिक जो संपत्ति है वो गौतम अडानी इनके ग्रुप के साथ में है, इनकी कंपनियों से जुड़ी हुई है। अब इस कितने बड़े नुकसान के कारण भारत की जनता को किस प्रकार तमाम समस्याओं का सामना करना पड़ेगा, ये भी एक चिंता का विषय बन चुका है। और इसी सवाल को उठाया यहाँ पर अपने ट्वीट के माध्यम से बहन Mayawati जी इन्होंने। और उनका यह भी कहना है कि जिस प्रकार आर्थिक मंदी पूरे देश के अंदर में चल रही है, जीडीपी जिस प्रकार लगातार गिर रही है और बजट सत्र जिस अभी भारत का जिस प्रकार आया है, इस बजट सत्र के माध्यम से हम देख रहे हैं किस प्रकार देश की आर्थिक स्थिति बेहतर से बेहतर होना चाहिए था, वो लगातार दिन ब दिन बद, बद से बदतर होते चली है। और ऐसे में इस देश का जो मेहनत कश जो लोग हैं, इस देश के अंदर में गरीबी से रेखा से नीचे आने वाले जो लोग हैं, जो लोग इस देश के अंदर में रोजमर्रा की जिंदगी जीने के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं, इन तमाम लोगों की जिंदगी और और ज्यादा समस्याओं में आने वाली है। इस देश का जो पूंजीपति है वो और पूंजीपति होते चला है, लेकिन इस देश के अंदर में रहने वाले तमाम वो लोग जो रोजमर्रा की जिंदगी रोज कमा रहे हैं, रोज खा रहे हैं, इनकी जो जिंदगी है ये और बहुत ज्यादा समस्याओं से घिरी हुई होने वाली है। और ऐसे में अगर इस देश के अंदर में सही मायने में विकास चाहिए, खुशहाली चाहिए, इस देश के अंदर में तमाम वो लोग अपने मेहनत के माध्यम से, अपने शिक्षा के माध्यम से, अपनी आर्थिक अपने आर्थिक समस्याओं को, अपने आर्थिक स्तर को अगर बढ़ा पाएंगे, तब जाके हम इस देश के अंदर में एक विकास और खुशहाली वाला जीवन ला पाएंगे। और ये दो देश जिस प्रकार एक सांप्रदायिक माहौल से घिरा हुआ है, इस सांप्रदायिक माहौल से निकलकर वो एक संवैधानिक रूप से जीवन जिएगा और कानून का राज इस देश के अंदर में आएगा। इस प्रकार की सारी बातें बहन Mayawati जी इन्होंने अपने दूसरे ट्वीट में की। और खास तौर पर जिस प्रकार आर्थिक समस्याओं से पूरा भारत पूरी समस्याओं से घिरा हुआ है, समस्याओं से निजात पाने के लिए और आर्थिक स्थिति को बेहतर से बेहतर बनाने के लिए सरकार की तमाम नीतियों को उजागर करने का काम किया है कि किस प्रकार एक बहुत बड़ा जो सेक्टर जिस देश के अंदर में अगर रेल हो या फिर बहुत बड़े बड़े सेक्टर अगर हम बात करेंगे, फिर वो बिजली हो या नदियां हो, ये सारी चीजों को जिस प्रकार प्राइवेटाइजेशन करने का काम कर रहे हैं, इससे साफ तौर पर समझ में आता है कि लगातार इस देश के अंदर में जो सरकारी संपत्ति और सरकारी संपत्ति जिस देश के अंदर में जनता का उसके ऊपर में हक अधिकार है, जनता जिसके ऊपर में टैक्स देती है, उनके तमाम पैसों को, इनके तमाम पैसों को जिस प्रकार बेवजह खर्चा किया जा रहा है और जहां पर असल मायने में खर्चा होना चाहिए उन तमाम चीज़ों पर उन उनका ध्यान नहीं दे रहा है। सरकार की सबसे बड़ी विफलता उन्होंने बताई है। और जिस प्रकार इस देश के अंदर में नीयत हमको कहीं ना कहीं देखने को नहीं नहीं मिल रही है कि भारतीय जनता पार्टी जिस प्रकार पूरे देश में सरकार चला रही है, केंद्र के अंदर में सरकार चला रही है, आर्थिक स्थिति को लेकर उनकी मंशा अगर होती तो सही मायने में उस देश को विश्व गुरु कब का बना लेते हो, बना लेते। लेकिन एक एक पूंजीपति और धन्ना सेठों के हाथों में इस देश की सत्तर प्रतिशत से अधिक संपत्ति दे देना, यह हमको समझ में आता है कि आने वाले भविष्य में होने वाले तमाम चुनाव को लेकर अगर उद्योगपतियों को मदद की जाए तो भविष्य में उन्हीं उद्योगपतियों के माध्यम से पैसा लेकर अपने राजनीतिक पार्टियों को और राजनीतिक चुनाव के अंदर में अपनी पार्टियों को वो जिताना चाहते हैं। यही पूरी इस पूरे बात से हमको समझ में आता है, इनके इस पूरे कार्यक्रम को समझ में आता है जिस प्रकार वो लगातार इस देश के अंदर में काम कर रहे हैं। आप देख रहे हैं कि इस प्रकार दोहरी दोहरी दोहरा चेहरा भारत को दिखाने का यहाँ पर मनुवादी मीडिया लगातार कोशिश कर रही है, लेकिन हम आपको जिस प्रकार बहुजन मीडिया आपको इस देश की सच्ची तस्वीर को लगातार दिखाने का काम कर रहे हैं the thing के माध्यम से, इस प्रकार आप अपने प्रतिक्रिया के माध्यम से हमें ये जरूर रूबरू करवाइए कि किस प्रकार इस देश के अंदर में हालात चल रहे हैं। बहन Mayawati जी इनके माध्यम से ये जो दो ट्वीट किए गए, इसको लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया, आपकी प्रतिक्रिया में कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। इस देश के अंदर में अभी बजट सत्र शुरू हो चुका है। बजट सत्र के अंदर में क्या किस किसको क्या मिलेगा, इस देश के मेहनत कश गरीब लोगों के हाथों में क्या आएगा, पूंजीपतियों के हाथों में क्या आएगा, ये भी एक गंभीर सवाल बना हुआ है। और आने वाले समय के अंदर में ये तो सारी चीजें दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। आपको इस पूरे वीडियो को लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, प्रतिक्रिया में कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बने रहे the thing के साथ, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।